jalebi बनाने का सबसे मज़ेदार तरीका मैं लाई हूँ आप लोग के पास आज, तो फॉलो कीजिए इस पूरे वीडियो को स्टेप बाय स्टेप। तो यहाँ पे लिया है मैंने 100 ग्राम मैदा। अब इसमें हम डालेंगे डायरेक्ट पानी हमें डालना है। अगर आपको खट्टा करना है jalebi को तो इसे आपको कम से कम चार से पाँच घंटे के लिए रखना होगा साइड। और अगर इंस्टेंट बनाना है तो आप इसमें दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट पानी ही डाल रही हूँ। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका हम गाढ़ा घोल रेडी करेंगे। घोल जो होगा वो गाढ़ा होना चाहिए, पतला होगा तो jalebi नहीं बन पाएगा हमारा। तो इसी तरह से गाढ़ा एकदम घोल बना बनाना है। और जो घोल है कम से कम चार से पाँच मिनट तक उसे अच्छे से फेंटेंगे हम। इस घोल को हम दस से पंद्रह मिनट के लिए साइड कर देंगे ताकि अच्छे से ये फूल जाए। तो यहाँ पे 10 से 15 मिनट हो चुका है। आप देख सकते हैं जो घोल है काफ़ी अच्छे से गाढ़ा हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे फूड कलर। ये ऑप्शनल होता है, आप चाहे तो बिना फूड कलर का भी jalebi बना सकते हैं। तो ज़्यादा नहीं, बस एक छोटा पिंच हम डालेंगे इसमें और थोड़ा सा इस पर पानी डालेंगे। तो हल्का सा दो से चार बूंद मैं पानी इससे ऐड कर रही हूँ। अच्छे से फेंटेंगे इसे हम। अब कलर से ये होता है कि jalebi दिखने में काफ़ी अच्छा लगता है। आप चाहे तो ऑरेंज कलर भी डाल सकते हैं, मैं यहाँ पे येलो कलर यूज़ कर रही हूँ। दो से तीन मिनट अच्छे से इसे फेंट लेंगे ताकि जो कलर है वो मिक्स हो जाए। तो एक बार मैं आपको फिर से दिखा रही हूँ, जो घोल है इस तरह का होना चाहिए। तो यहाँ एक ग्लास में मैंने कुप्पी बनाकर रखा है, तो इसी में हम डालेंगे बैटर को। और कुप्पी को अभी मैंने काटा नहीं है, सबसे पहले इसमें हम बैटर को भर लेंगे। तो यहाँ पे लिया मैंने बेकिंग सोडा, जो खाने वाला सोडा होता है मार्केट में आराम से आपको इसे मिल जाएगा। तो ज़्यादा नहीं, दो से तीन पिंच इसे हम डालेंगे। इसी से जो jalebi होती है वो हमारी क्रिस्पी बनती है। अच्छे से इसे फेंट लेंगे और ज़्यादा भी इसे हम नहीं यूज़ करेंगे, दो से तीन पिंच काफ़ी होता है। अगर ज़्यादा आप यूज़ करते तो jalebi फटनी शुरू हो जाएगी। जब वो उसे हम तेल में जब हम फ्राई करेंगे, jalebi का शेप देंगे तो वो फटना शुरू हो जाएगा, इसलिए दो से तीन पिंच काफ़ी होता है। और एक साइड यहाँ पे मैंने चाशनी के लिए एक गिलास पानी का यहाँ पे इस्तेमाल किया है और एक गिलास पानी में हमने डेढ़ सौ ग्राम चीनी डाला है। और चाशनी जो होगा वो एक तार या दो तार का चाशनी नहीं होगा, नॉर्मल चाशनी होगा। और बैटर को यहाँ पे मैंने ग्लास में डालना शुरू कर दिया है। तो इस तरह से कुप्पी मैंने बना लिया है और ऊपर में यहाँ पे हम रबड़ लगा लेंगे ताकि जो बैटर वो बाहर ना निकले। तो अभी हम कुप्पी को कट नहीं करेंगे, जब हमें jalebi बनाना होगा तब कट करेंगे। और दूसरी ओर यहाँ पे चाशनी जो है उबलना शुरू हो गया है।
और यहाँ पे मैंने तेल को गर्म होने के लिए भी रख दिया है तो इसमें अब हम बनाएँगे jalebi. तो कुप्पी को कट कर दिया jalebi का यहाँ पे हम सेप देंगे। सबसे पहले हमें चेक करना है तेल हमारा गर्म है या नहीं। तेल गर्म होगा तभी आप jalebi बनाएँगे, ठंडा होगा तो उसमें jalebi नहीं बन पाएगी। तो आप देख सकते हैं तेल हमारा गर्म है, jalebi का सेप मैं जब जब दे रही हूँ तो वो खिलकर ऊपर आ जा रहा है। तो एक बार में मैं बस चार ही jalebi बनाऊँगी यहाँ पे। थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन करेंगे इसे ताकि जो jalebi है वो क्रिस्पी बने। खाने में काफ़ी अच्छा लगता है क्रिस्पी jalebi. तो यहाँ पे अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसे हम निकाल लेंगे प्लेट में और प्लेट में निकालने के बाद तुरंत ही इसे हमें चाशनी में डिप करके बाहर निकाल लेना है। ज़्यादा देर इसे हम चाशनी में नहीं डालेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत और खिला खिला jalebi बना है यहाँ पे। तो इसे मैं आपको चाशनी में डिप करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चाशनी में अच्छे से इसे डिप कर दिया है मैंने और काफ़ी अच्छा लग रहा है jalebi. तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, फिर से मैं jalebi को उसी शेप में बनाऊँगी। तो इसी तरह से सभी जलेबियों को हम तल लेंगे। और आज की मेरी वीडियो आप लोगों को कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आगे शेयर भी ज़रूर करिएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.